बरसी की पूजा के दौरान ईशान की फ़ोटो देख रजत के उड़े होश, इमोशनल होके खोला अतीत का राज और यहीं पर आएगा सीरियल गुम है किसी के प्यार में में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ ईशा और शांतनु अपने बेटे ईशान की बरसी के लिए करने वाले हैं मंदिर में पूजा तो वहीं भोसले परिवार अपने बेटे की आत्मा की शांति के लिए पूजा पाठ करना चाहता है और इसके लिए वो लोग ठक्कर परिवार को भी वहाँ आने के लिए इनवाइट करते हैं, जहाँ सभी के एक्स हस्बैंड ईशान की पूजा को लेकर भाग्यश्री को थोड़ा ऑब्जेक्शन फील होता है और वो कहती है कि अब तो सभी की शादी हमारे बेटे रजत से हो ही गई है तो ऐसे में क्या अच्छा लगेगा सभी और हम सब का वहाँ जाना और पूजा करना। तो वहीं राजू और रजत दोनों मिलकर भाग्यश्री को समझाते हैं और कहते हैं कि भले ही हम सभी के एक्स हस्बैंड को पर्सनली नहीं जानते थे, लेकिन शादी के बाद अब वो परिवार हमारा है, हम सबसे जुड़ा हुआ है तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि उनके दुख और सुख में हम शामिल हों। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां भाग्यश्री समझ जाती है और सभी लोग मिलके मंदिर पहुंच जाते हैं, तो वहीं सभी के साथ साथ पूरा भोसले परिवार आंखों में आंसू लिए ईशान को याद कर रहा होता है, जहां रजत जैसे ही वहां पहुंचता है और ईशान की फ़ोटो को देखकर वो हो जाता है शॉक्ड और उसका अतीत उसे याद आने लगता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां रजत अपने अतीत को याद करता है कि कैसे वो और ईशान दोनों एक साथ कॉलेज में जाया करते थे, साथ पढ़ते थे और इन्जॉय करते थे। वो दोनों पक्के दोस्त हुआ करते थे और जब उसके पास कॉलेज की फ़ीस जमा करने के लिए पैसे नहीं हुआ करते थे तो ईशान ही वो शख्स था जो चोरी छुपे उससे उसकी फ़ीस जमा करवा दिया करता था अपनी पॉकेट मनी से और उसे पता भी नहीं चलने देता था। तो वहीं कॉलेज ख़त्म हो जाने के बाद वो लोग अलग अलग हो गए थे, लेकिन सालों बाद रजत ने अपने दोस्त को ढूंढने की, अपने दोस्त ईशान को कांटेक्ट करने की काफ़ी कोशिशें की थी, लेकिन उससे कोई कांटेक्ट ही नहीं हो पाया था। जहां ईशान की मौत और उसकी तस्वीर पर हार चढ़ा हुआ देखकर रजत काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और फूट फूट के रोने लगता है और अपने मन में ईशान के एहसानों को याद करता है कि अगर उस वक्त ईशान ने उसकी मदद ना की होती तो वो कुछ भी नहीं बन पाता और ना उसका इतना बड़ा बिजनेस हो पाता। वो आज जो कुछ भी है उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ ईशान की वजह से ही है। जहां ईशान की मौत का सच सामने आने के बाद और ये पता चलने के बाद कि सभी ईशान की पत्नी थी, रजत के दिल में सभी के लिए बढ़ेगी रेस्पेक्ट और बनेगा एक सॉफ्ट कॉर्नर भी। तो दोस्तों, और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।